हाय फ्रेंड्स, मैं अमन एसपीडी के करंट अफेयर सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। पिछले वीडियो में तीन सौ पचासी नंबर क्वेश्चन तक का डिस्कशन कर चुके थे। इस वीडियो में तीन सौ छियासी से देखते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। कह रहा है कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने किसे मेंटर नियुक्त किया है? तो ये जो मेंटर नियुक्त किया गया है वो अजय जडेजा को नियुक्त किया गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 387 को देखते हैं। कह रहा है कि भारत के अब आईसीसी आया है तो थोड़ा सा आईसीसी से रिलेटेड जो विश्व कप हुआ था उसको क्वेश्चन को कुछ ये फैक्ट्स को देख लेते हैं, रिवीजन भी हो जाएगा। चलिए देखिए, इस बार जो सीजन था वो तेरहवां संस्करण था, याद रखिएगा, जो 2023 में हुआ था। आयोजन इसका भारत में 15 अक्टूबर से लेकर के 19 नवंबर तक इसको आयोजित किया गया था। आधिकारिक जो शुभंकर था इसका ब्लेज और टोंक, याद रखिएगा, ब्लेज और टोंक। एंथम सॉन्ग्स जो था दिल जश्न बोले, ठीक है। Global partner company master card है, याद रखिएगा। फाइनल जो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला गया था। ग्लोबल इसके एम्बेसडर हैं सचिन तेंदुलकर और ब्रांड एम्बेसडर हैं शाहरुख खान, याद रखिएगा। विजेता जो रहा था वो ऑस्ट्रेलिया रहा था। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान आ जाते हैं आपके पैट कमिंस, याद रखिएगा। उप विजेता जो रहा था आपका वो भारत रहा था और भारत के कप्तान थे रोहित शर्मा। सर्वाधिक रन मारने वाले जो थे वो विराट कोहली थे, जिन्होंने सात सौ पैंसठ रन मारा था। और सर्वाधिक विकेट लेने वाले मोहम्मद शमी, ये अर्जुन पुरस्कार विजेता भी रहे हैं दो हज़ार ये तेईस के। इन्होंने कितने विकेट लिए थे? चौबीस विकेट। सर्वाधिक छक्के मारने वाले कौन है आपके? रोहित शर्मा, इक्यावन छक्के इन्होंने जड़ा था। सबसे तेज शतक जो मारे थे वो ग्लेन मैक्सवेल, याद रखिएगा। और एक पॉइंट और, और आईसीसी का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, टाइम आउट नियम से आउट प्रथम बल्लेबाज जो हैं वो एंजेलो मैथ्यूज हैं श्रीलंका की, याद रखिएगा इस पॉइंट को। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीन सौ सतासी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि भारत के बाहर डॉक्टर बी आर अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया जाएगा? तो ये जो अनावरण किया जाएगा वो आपका यूएसए में किया जाएगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। चलिए एक और जो है वो स्टडी ऑफ नॉलेज के बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, स्टडी बोल रहे थे, सॉरी, स्टैचू ऑफ नॉलेज, ये जो प्रतिमा है ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर की ही प्रतिमा है। ये जो है आपका महाराष्ट्र के लातूर में स्थापित सत्तर फुट ऊंची प्रतिमा है, याद रखिएगा, जिसको स्टैचू ऑफ नॉलेज नाम दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे चल, चलते हैं। थ्री एटी एट को देखते हैं। कह रहा है कि भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये जो किया गया है आपका, वो हैदराबाद में किया गया था। आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। चलिए चलते हैं 389 को देखते हैं। कह रहा है कि विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या पूर्वानुमान लगाया है? तो ये जो लगाया गया है अनुमान आपका, वो ऑप्शन बी हो जाएगा 6.3 परसेंट। ठीक है, चलिए तीन सौ थ्री नाइन्टी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कर आया है, अच्छा ये देखिए कि ये जो वित्त वर्ष तेईस चौबीस का जो भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का जो पूर्वानुमान लगाया गया है, आ, ये बजट से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को भी इस पॉइंट में डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है कि जैसे आपका राजस्व जो घाटा है 2023-24 का, वो कितना है? 8.69 करोड़। याद रखिएगा जीडीपी का कितना परसेंट है? 2.9 परसेंट। राजकोषीय जो घाटा है तेईस चौबीस का, वो 17.86 लाख करोड़, ये जीडीपी का कितना है? 5.9 परसेंट। प्राथमिक घाटा कितना रहा है तेईस चौबीस का? 7.06 लाख करोड़, ये जीडीपी का कितना है? 2.3 परसेंट। इस पॉइंट्स को भी याद रखिएगा। चलिए <clears throat> थ्री नाइन्टी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो स्थापित किया जाएगा आपका, वो कैमूर जिला में स्थापित किया जाएगा। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। 391 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला भारतीय कौन बनी है? तो ये जो बनी है आपकी, वो मनिका बत्रा बनी है। ठीक है, आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। 392 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? तो ये जो दिया गया है आपका, वो फेडरल बैंक को दिया गया। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। 393 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि जीएसटी सहाय इनवॉइस फाइनेंसिंग लोन्स प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये जो किया गया है वो आपका सिडबी के द्वारा किया गया है। तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए 394 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो ये जो भारत की रैंक रही है वो फोर्टीवां रहा है, याद रखिए चालीसवां। ठीक है, और 2022 में भी इसकी रैंक 40 ही रही थी। चलिए एक पॉइंट इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स को देख लेते हैं। जैसे आपका सबसे पहले ये जो आपका दिया है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, इसको हिंदी में भी क्वेश्चन ऐसे दे करके पूछ सकता है कि वैश्विक नवाचार सूचकांक, ठीक है। ग्लोबल का मतलब वैश्विक और इनोवेशन का मतलब नवाचार, नयापन, और इंडेक्स का मतलब सूचकांक, ठीक है। इसका जो जारी करता है ये बौद्धिक संपदा संगठन है, याद रखिएगा। सम्मिलित देश इसमें कितने होते हैं? 132। और शीर्ष देश इसमें कौन रहा था आपका? स्विट्जरलैंड रहा है। भारत का स्थान चालीसवां, 2022 में भी इसका स्थान कितना रहा है? चालीसवां ही। चलिए एक दो और इंडेक्स को देख लेते हैं। जैसे आपका जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024, इसकी जो ये जो जारी करता है वो German Watch and Climate Action Network के द्वारा इसे जारी किया जाता है, ठीक है। इसमें जो सम्मिलित देश हैं आपके वो कितने हैं? 63। शीर्ष देश इसमें रहा था डेनमार्क, लेकिन शीर्ष थ्री में कोई नहीं रहा है। ये डेनमार्क का जो स्थान रहा है वह चौथा रहा है, ये पॉइंट को याद रखिएगा। भारत का स्थान जो रहा था वो सातवां, 2023 में भारत का जो स्थान रहा है वो आठवां रहा है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024, इसको जो जारी करता है वो हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। इसमें जो सम्मिलित देश रहे हैं 199, शीर्ष देश इसमें जो रहा है वो जापान और सिंगापुर, ये दोनों शीर्ष में रहा है, ठीक है। भारत का जो स्थान रहा है वो अस्सीवां रहा है, याद रखिएगा। 2023 में भारत का स्थान भी अस्सीवां ही रहा था, ठीक है। चलिए 395 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि कौन सी कंपनी भारत में भूकंप चेतावनी सेवा शुरू करने जा रही है? तो ये जो जा रही है आपकी वो गूगल कंपनी जा रही है, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। अभी वर्तमान में गूगल के जो सीईओ हैं वो सुंदर पिचाई हैं, ठीक है दोस्तों। इतना ये 395 तक के क्वेश्चन पे इस, इस सीरीज को समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.